हेलो अब्रिवन आप सभी का मेरे यूट्यू चनल में बहुत बहुत स्वागत है जिसका नाम है SS पैसन और मेरा नाम है संगीता तो कैसे हैं आप सभी उमीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना बहुत जादा ख्याल भी रख रहे होंगे तो यहां मैं आगई हूँ अपने बेडरूम में अपना बेड बनाने के लिए तो फ्रेंड्स आप लोग नोटिस कहरे रहे होंगे कि मैं सेम कुशन सारे बेड़ सिट पे लगा देती हूँ सच बताओ मैं तो मेरे पास है भी नई कुशन कवर क्योंकि मैं खरिदती ही नहीं हूँ और मैं अभी समान बढ़ाना भी नहीं चाहती हूँ फ्रेंड्स क्योंकि थोड़ा स्टोरेज प्रावलम है उतना जगह नहीं है समा रखनी के लिए तो मैं वही चीज़े लेती हूँ जो ज़्यादा जुरत होती है तो बेडरूम का बेट तो लग गया यहां मैं आ गई हूँ हॉल में यहां की भी मैं फटा फट सफाई कर देती हूँ तो फ्रेंड्स यहां भी आप देख रहा हूँगे कि सेम कुशन कवर वही प्रावलम मैं लेती ही नहीं हूँ सची बताओ तो जब ही मैं बेट ही करती हूँ ना तो नीचे ज़ड़ू लगाना पड़ता है गंदगी से ज्यादा तो सच पताओं चीटिया मुझे परिशान करके रखी है पता नी क्या प्रावलम है चीटिया नीचे नीचे आ जाती है बेट के साइड साइड लगाने चरू हजार ची कितना भी साफ सफाइच कर लो चीटिया आहीं जाती है पता नी क्या अच्छा लगता है उनलोगो तो अभी सच बताओं फिर्श मझे पोलने में थोड़ी प्रावलम होगी है क्यों कि मेरे गले में थोड़ा दर्द है पतानी क्यों हो रहा है मतलब मेरी ममी कहती है कि जब ग फोड़का होता है गले से गले पर लोहा से घीजा जाता हो मैं कर ली हूं सुबाखाली पेट अब देखते हूं कब तक ठीक होता है नहीं ठीक होगा तो डॉक्र को दीखाना पड़ेगा तो यहां मैं आ गई हूं कपड़ा फोल्ड करने के लिए दो तीन दिन से यह कपड़ा लटक रहा था क्योंकि यहां वेदर बहुत खराब रहता है धूप निकलता ही नहीं है तो कपड़े सुकते नहीं है तो संडे को ही मैं मतलब संडे को मैं बेटिश चेंज करती हूं और उसी दिन धो भी देती हूं तो सोची है संडे और आज है बुधवार तो यह दो दिन से लटक रहता है तो सुची । इसका तहरा लगा देती हूं तो जबarna लगाते हूं तो साथ में ना तसाथ में अब्र क्वेडया फोंट करती हूं कबर्डू हमारा लग жॉत होता पता क्या ना गर साथ में गलती से मेरा कपड़ा चला गया husband के husband का क्या है कि अपना एक टिशट निकाने जाएंगे पीछे से दो टिशट गिरा देंगे पता नहीं लड़के लोग इतने केरलेस होते हैं या फिर मेरे husband के साथ ही ऐसा है मुझे नहीं पता वैसे मुझे तो तील की गरम होते ही इसमें तीन से चार आप लोगो को डाल देना है लसुन जीरा एक तीजपत्ता और दो लालमीज और जब अच्छे से तड़क जाए तो इसमें तीन मिडियम सेच की प्याज को लमा लमा काटके थोड़ा पतला ही काटिएगा ताकि अच्छे से गल सके थोगा सा नमक डालके इसे ब्राउन होने तक भून लेना है तो ब्राउन जरूर कीजएगा इस तरह से अगर प्याज को कम भूनेंगे ना तो जैसी मसरूम डालेंगे प्याज सफे सफे दिखने लगेगा एक चमच भरके लसन अद्रक का पेस्ट डाल देंगे और लसन अद बिल्कुल चिकन वाला प्रोसेस है और बनता भी कुछ वैसाई है अब इसे मसाले डाल देंगे तो 140 स्पुन हल्दी पाउडर एक चुड़ी चमच धनिया पाउडर आधी चुड़ी चमच जीरा पाउडर और आधी चुड़ी चमच काश्मिरी लालमिज डाल देंगे कुछ से समक डालके मसालों को अभी और हम 5-7 मिटे के लिए भून लेंगे कवर करके गैस का फ्लेम लोही रखिएगा तो यह देखिए यह अच्छे से भून चुका है देखके लग रहा होगा कि बिल्कुल चिकन फ्राई बन रहा है तो एक कटोरी मतलब एक छोटी कटोरी मैं इसमे से 4-4 मिटे के लिए और पका लेना है तो यह देखिए फारली हमारा मस्रूम मसाला बन के रेडी हो चुका है अगर इस रिस्पी को और अच्छे से देखना है तो मेरे कोकिंग चैनल पर देख सकते हैं हमारे सब चीतों बन नहीं मस्रूम की तो आप लोग जरूर ट्राई की हैं करने हैं कि अप्राई करें का हुआ है थी की अच्छा खूर्आ का सिर्ग Anderson जरूर की दो झाल करिभी अप्रण झाल दूर्डवन मस्रूम के हम पानि पर विए समय स्धान जाषिए है जब हैं कौना मस्रूम के प्लड़ा जिसा नहीं सबकित ठाए है तो उट 좁ए शुच तो तेल में थोए साथ मैं हरी मीच को भी काट के रख लेती तो दोनों को साथ में डालेंगे और इसमें कुछ जादा नी डालना होता है बस हल्दी और नमक और इसे लाल हुने तक भून लेना होता है तो बहुत ही सिंपल है और यह बनता बहुत अच्छा है तो एक बार आप इस तरह से कुंद्रू का बुजिया ट्राइ कर सकते हैं बहुत मज़े की बनके रेडी होती है तो जब तक हमारा कुंद्रू बनेगा साइट से मैं रोटे भी बना ले गया हूँ ताकि दोनों काम साथ साथ हो जाए कुंद्र नहीं आना चाहिए लेकिन फिर भी आ जाता है तो अगर आप लोगों कोई आडे हो तो प्लीज बताईएगा आप लोग क्योंकि आपको मेरे वीडियो में कहीं भी म्यूजिक सुनने को नहीं मिलेगा तो भूजियाई मेरा बन चुका है तो सबजी रोटी बनाने के बाद मै नहाने आ गई हूँ मैं चाहता कुछ नहीं करती हूँ नगा नहाने के बाद बस मुश्राज्य लगाती हूँ लेप पाम, सिंदूर और एक बिंदे यही माना रूटीन है मैं फेस पे कुछ प्ली अप्लाया नहीं करती है गपे तो मैं अब आ गई हूँ नहाने के बाद पूजा करने तो मैं कभी भी पूजा कर लेती हूँ फ्रेंट्स सुबह साम दो पर जब भी मैं नहाती हूँ नब पूजा कर लेती हूँ ऐसा नही है कि बस सुबह ही नहा के पूजा करना होता है मन साफ होना चाहिए, पूजा में कभी भी कर लेती हूँ यहां मेरा दाल भी बन चुका है, थोड़ समें बनाई हूँ और चाहली बन चुका है तो मैं यहां पर फटाफट पापर सेक लेती हूँ क्योंकि हस्बेंट को अचानक से पापर खाने का मन हुआ तो फ्रेंड्स अभी हम लोग लंच करने जाएंगे तो उमीद है कि आप लोग कोई मेरी वीडियो पसंद आई होगी शेली फ्रेंट समय लंच की था तो लग चुकी है तो लंच कर लेते हैं, आप लोग लंच कर लेते हैं